नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं UNIQ medicine यूट्यूब Channel, जिस पर हम दवाइयों के बारे में नई नई जानकारी लेकर आते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक खास टॉपिक पर बात करेंगे जो कि आजकल बहुत ही जरूरी है। जैसा कि सर्दियां शुरू होने वाली हैं, मौसम में लगातार बदलाव हो रहा है, सुबह शाम की सर्दी होने लगी है और दोस्तों इसके साथ ही दिन भर हम लोग धूप में रहते हैं और सुबह शाम सर्दी में रहते हैं, तो ये अचानक से बदलते हुए मौसम में ज़्यादातर लोगों को सर्दी, खांसी, नजला, जुकाम लगा रहता है और इसके साथ ही बहुत सारी समस्याएं होती हैं जो उनको फेस करनी पड़ती हैं। लोगों में ज़्यादातर शिकायत देखी गई है कि उनको जुकाम हो जाता है, ब्लॉक नोज हो जाती है, नाक बंद रहने लगती है, म्यूकस जमा होने लगता है नाक में, या नेजल कंजेशन वगैरह हो जाता है, गले में खिचखिच रहती है। और दोस्तों इसके साथ ही जो श्वास नली है उसमें म्यूकस जमा होने की वजह से ब्रीदिंग करने में थोड़ा परेशानी होती है। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी आयुर्वेदिक रेमेडी के बारे में बात करेंगे जो कि काफी इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, एक आयुर्वेदिक नुस्खा इसे आप कह सकते हैं और इस नुस्खे को बहुत सारे जो लोग हैं वो यूज करते हैं और जिन्होंने यूज नहीं किया है वो इसको यूज करके देख सकते हैं और इसके जो बेनिफिट्स हैं वो उठा सकते हैं। इवन दोस्तों, मुझे भी तीन चार दिन पहले कफ हो गया था, इसी तरह का नजला जुकाम लग गया था, तो लगातार दो तीन दिन से मैंने भी इसको यूज किया है और फिर मैंने सोचा क्यों ना इसको दोस्तों के साथ शेयर किया जाए, काफी अच्छी और इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, सबसे अच्छी बात यह है कि इस मेडिसिन के जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो सभी आयुर्वेदिक हैं, इनकी अपनी आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज हैं और इसके अलावा ये आपके घर में ही उपलब्ध होने वाला सामान है। तो इसके लिए आपको कहीं कोई मेडिकल स्टोर पर नहीं जाना है, कहीं आपको भागने की, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं किस तरह की मेडिसिन है, क्या इसके फायदे हो जाते हैं। दोस्तों, इस मेडिसिन में जो आप इंग्रेडिएंट्स देख रहे हैं इसमें तुलसी के पत्ते हैं, जो कि तुलसी आम सभी के घर में पाई जाती है लगभग, तो वो अपने घर में जो पेड़ होता है उससे ये पत्ते निकाल सकते हैं। ये जो है दालचीनी है, हिंदी में इसको दालचीनी कहते हैं और इंग्लिश में इसको सिनामिन कहते हैं, तो ये दालचीनी की लकड़ी है। इसके साथ ही ये एक अदरक का टुकड़ा है, जिंजर इसको इंग्लिश में कहा जाता है। दोस्तों, ये ब्लैक पेपर है, आप यहाँ देख सकते हैं, यानी ये गोल काली मिर्चें हैं। इसके साथ ही ये क्लोव है, इसको हिंदी में लौंग कहते हैं, कुछ लोग इसको लवांग भी कहते हैं। तो ये अपना अपना बोलने का तरीका हो जाता है लोगों का, तो मुझे उम्मीद है आप सब समझ गए होंगे कि इन सब चीजों के बारे में आप जानते होंगे। दोस्तों, इसके साथ ही हमने लिया है शहद को। तो ये शहद आप डाबर, पतंजलि या आपके घर में देसी शहद हो, कोई भी शहद हो, वो आप ले सकते हैं। और एक बड़े ग्लास में हमने लिया है पानी, लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ एम एल पानी इस ग्लास के अंदर है। अगर आपके पास इतना बड़ा ग्लास नहीं है तो आप दो ग्लास पानी भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, करना ये है कि इसमें जो पानी है इसको एक बर्तन में डालकर, यानी एक फ्राई पैन वगैरह में डालकर इसको, जिसमें चाय वगैरह बनाते हैं, उसमें इस पानी को बॉईल करना है और इन सभी चीज़ों को कूट के, इसको ओखली में कूट कर, इसको अच्छी तरह से जब आप कूट लेते हैं या क्रश कर लेते हैं तब उसको इस पानी में डाल देना है और इसको अच्छी तरह से बॉईल होने देना है।
तो गाइस, जब आप अच्छी तरह से इसको कूट कर पानी में डाल देते हैं तब ये कुछ इस तरह से बॉईल होने लगती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैं सेम उसी काढ़े को तैयार कर रहा हूँ। सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं और इसको अच्छी तरह से बॉईल कर रहा हूँ।
दोस्तों, जब ये सारी चीज़ें पानी में अच्छी तरह से उबल जाती हैं, यानी 15 से 20 मिनट जब आप इसको बॉईल कर लेते हैं, तब जो आपका पानी दो ग्लास हमने लिया था वो घट के एक ग्लास रह जाता है, यानी पानी की जो क्वांटिटी है वो दो से एक ग्लास रह जाएगी। तब ये सारी चीज़ों का जो कंपोजिशन है वो अच्छी तरह से पानी में मिक्स हो जाएगा और फिर इसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, यूज़ करने का तरीका ये है कि सारी चीज़ें आपने बॉईल कर ली, मिक्सचर तैयार है, यानी काढ़ा आपके पास तैयार हो जाता है। तो इसको आपको गरम गरम लेना है, ध्यान रखना है कि आपकी जीभ या मुंह ना जले। और इसको लेने के पहले आपको इस शहद में से एक चम्मच शहद इस पानी में डालना है, यानी जो पानी आपने बॉईल किया था उसके अंदर एक चम्मच शहद को मिलाना है और इसको गुनगुना ही आपको पीना है। दोस्तों, जब आप ऐसा करते हैं तो इससे क्या होता है कि इन सभी आयुर्वेदिक जो रेमेडीज हैं इनका मिक्सचर इस पानी में चला जाता है, जो कि काढ़े की फॉर्म में बन जाता है। और ये काढ़ा जब आप पीते हैं तो ये आपके गले को राहत देता है, गले को रिलीफ करता है, ब्लॉक नोज को खोलता है और जो म्यूकस गले के अंदर, नाक के अंदर जमा हो जाता है उसको एक्सपेल आउट करता है, बाहर निकालने का काम करता है। दोस्तों, ये तुलसी एक बहुत अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है, बहुत अच्छा एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। सेम दालचीनी के भी यही काम हो जाते हैं। जिंजर आपके थ्रॉट इरिटेशन और जो गले में खरखराहट वगैरह रहती है इसको रिलीफ करता है। काली मिर्च की अपनी बहुत अच्छी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज हैं और लौंग वगैरह भी ये गर्म तासीर की होती हैं, तो इनके बहुत अच्छे ये बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं। दोस्तों, जब आप इस मिक्सचर को यानी इस काढ़े को धीरे-धीरे गुनगुना पीते हैं तो इससे आपके गले में एक सिकाई जैसी होती है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक सिकाई होने लगता है, जिससे कि क्या है कि जो हमारा ब्रोंकिया है वो डायलेट होने लगता है, ब्रीथ इजी हो जाती है, यानी आसानी से आप सांस ले सकते हैं। म्यूकस जो जम जाता है वो गलने लगता है, यानी म्यूकस की विस्कोसिटी को कम करके ये म्यूकस को बाहर निकालने का काम करता है काढ़ा। और जो आपकी ब्लॉक नोज हो जाती है, यानी जो नेजल कंजेशन हो जाता है, उसको भी खोलने का काम करता है। तो इस तरह से ये आयुर्वेदिक मेडिसिन के काफी फायदे हो जाते हैं। दोस्तों, पिछले दो तीन दिन से जब मुझे बहुत ज़्यादा नज़ला जुकाम लगा था तब मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ कंटिन्यू, और काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट हैं जो मुझे देखने को मिले हैं। पर्सनली मैंने ये वीडियो आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए बनाया है।
दोस्तों, ये जो काढ़ा है पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, कोई इसके साइड इफेक्ट वगैरह नहीं है। बस आपको ध्यान रखना है कि जब आप बॉईल करते हैं तब आपको सही से सावधानी से इसको बॉईल करना है और ठीक तरीके से इसको लेना है। दोस्तों, इसका सेवन दिन में दो से तीन बार आप कर सकते हैं। ध्यान रहे कि शाम को सोते समय जब आप बेड टाइम जाते हैं तो उस समय आपको जरूर लेना है, क्योंकि रात में जब आप सोते समय इसको लेते हैं तो इसके बहुत अच्छे बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों, ये जो मौसम बदल रहा है, लगातार बदलते हुए मौसम में जो सर्दी, खांसी, एलर्जी, नाक बहना, जुकाम, नज़ला लगा हुआ है, तो इन सब के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है, आयुर्वेदिक रेमेडी है, इसके कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं मिलेंगे। तो गाइज, ये था आज की इस वीडियो में इस आयुर्वेदिक रेमेडी के बारे में जानकारी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इससे आप कुछ ना कुछ फायदा जरूर लेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching this video. Good bye, जय हिंद।